हे गाइस, आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। आज हम देखेंगे, कल हमने देखा था कि जो उदार उग्रवादी चरण था, सॉरी उग्रवादी चरण, वो हमने कहाँ तक देखा था कल हमने कल हम देखा था बंगाल के विभाजन तक देखा था। ओके गाइस, तो आज हम करेंगे कलकत्ता में अधिवेशन जो हुआ कांग्रेस का उसके बारे में, सूरत विभाजन करेंगे, मुस्लिम लीग की स्थापना करेंगे और शिमला शिष्टमंडल क्या था उसके बारे में देखेंगे और दिल्ली दरबार करेंगे, हार्डिंग बम 1912 करेंगे और लखनऊ समझौता 1916 करेंगे। ओके गाइस, तो देखिए हम स्टार्ट करते हैं कांग्रेस का कलकत्ता अधिवेशन, कोलकाता अधिवेशन। उस टाइम कलकत्ता नहीं बोला जाता था, कोलकाता बोला जाता था। ओके गाइस, वर्ष 1905 1907 के मध्य गर्मपंथियों एवं नरमपंथियों के पारस्परिक मतभेद खुलकर सामने आ गए थे। ओके गाइस, गर्मपंथी स्वदेशी व बहिष्कार आंदोलन को पूरे देश में फैलाना चाहते थे, जबकि नरमपंथी इस आंदोलन को केवल बंगाल तक ही सीमित रखना चाहते थे। देखिए, नरमपंथी ये चाहते थे कि इसे सिर्फ बंगाल तक ही सीमित रखा जाए ताकि अंग्रेज हमारी बात आसानी से मान जाएं, और जो गर्मपंथी लोग थे वो चाहते थे कि ये पूरे इंडिया में फैले ताकि लोगों में जागरूकता बढ़े और लोग अपनी आज़ादी की तरफ आज़ादी की तरफ चल पड़े। ओके गाइस, तो ये देखिए 1906 में कांग्रेस की कलकत्ता अधिवेशन में अध्यक्ष पद को लेकर दोनों दलों में विभाजन के कगार पर पहुंच गई। 1906 में ही कलकत्ता में जो अधिवेशन हुआ उसके अध्यक्ष पद को लेकर दोनों ही दलों में विभाजन सा हो गया था। ओके गाइस, दादा भाई नौरोजी ने अध्यक्ष बन बन जाने से ये संभावना टल गई। जब दादा भाई नौरोजी जी अध्यक्ष बन गए तो ये संभावना थोड़ी टल गई, क्योंकि वो बुज़ुर्ग आदमी आदमी थे तो उनके सारे लोग बातें मानते थे। ओके गाइस, तो देखिए उल्लेखनीय है कि सम्मेलन में तिलक लाला लाजपत राय को अध्यक्ष बनाना चाहते थे। ओके, तथा बिपिन चंद्रपाल तिलक को अध्यक्ष बनाना चाहते थे, लेकिन भूपेंद्र नाथ बसु ने दादा भाई नौरोजी को इस अधिवेशन का अध्यक्ष घोषित कर दिया, जिनके नाम पर किसी ने विरोध नहीं किया, क्योंकि वो पुराने कांग्रेसी थे तो उनके नाम पर किसी ने विरोध भी नहीं किया। ओके गाइस, तो ये देखिए, तो ये सारी बातें, यानी कि जो बंगाल का विभाजन 1905 में हुआ था, वो जो कलकत्ता अधिवेशन हुआ ना इनका 1905 और 7 के बीच में, वो चाहते थे कि स्वदेशी आंदोलन, नरमपंथी चाहते थे कि स्वदेशी आंदोलन सिर्फ बंगाल तक सीमित रहे ताकि अंग्रेज इसको हटा दें, जो भी उन्होंने विभाजन किया है वो उसको हटा दें और हम थोड़ा सा हमें पूरे इंडिया में ये सब ना करना पड़े, क्योंकि वो शांति वार्ता पर ज़्यादा यकीन रखते थे। ओके गाइस, लेकिन जो गर्मपंथी थे वो चाहते नहीं पूरे इंडिया में फैले, क्योंकि उनको पता था कि अंग्रेज़ इतनी आसानी से नहीं मानने वाले हैं। ओके गाइस, और उन्होंने मतभेदों के आधार पर इसको विभाजन किया है और वो इतनी आसानी से नहीं मानेंगे। ओके गाइस, और उसमें ये था कि जो जो 1906 में कलकत्ता में अधिवेशन हुआ है कांग्रेस का, उसमें हर कोई अपनी पार्टी के, यानी गरम दल वाले चाहते थे कि लाला लाजपत राय जी बने, और जो दूसरे थे उदारवादी दल चाहते थे कि, देखिए उदारवादी दल चाहते थे कि बिपिन चंद्र पाल जी को अध्यक्ष बनाया जाए। उदारवादी लोग चाहते थे कि बिपिन चंद्र पाल जी को अध्यक्ष बनाया जाए। ओके गाइस, तो देखिए तो इस तरीके से वो अपने अपने अध्यक्ष को चाहते थे। तो लेकिन जब दादा भाई नौरोजी जी बन गए, क्योंकि वो पुराने व्यक्ति थे, तो उनसे जो इस कांग्रेस संगठन से जुड़े थे तो उनके ऊपर किसी ने मतभेद नहीं जताया कि हमें इनको पसंद नहीं है, हमें इन्हें नहीं बनाना। ओके गाइस, वैसे वो अपने अपने लेकर लड़के लड़ रहे थे। ओके गाइस, ये देखिए सूरत विभाजन 1907। अब देखिए सूरत में विभाजन हो गया कांग्रेस का 1907 में। आपसे पेपर में क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि कब विभाजन हुआ था कांग्रेस का 1907 में। ओके गाइस, और देखिए सूरत में विभाजन हुआ था। आप पूछ सकते हैं कि इस समय अध्यक्ष कौन था। ठीक है, देखिए कांग्रेस का सूरत अधिवेशन ताप्ती नदी के किनारे हुआ है, यानी कि सूरत अधिवेशन था वो वो ताप्ती नदी के किनारे होता है। इस अधिवेशन के अध्यक्ष रास बिहारी घोष जी थे। तो कौन थे? आपसे पेपर में क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि सूरत अधिवेशन जो कि 1907 में हुआ है उसके अध्यक्ष कौन थे? तो कौन थे अध्यक्ष? रास बिहारी बोस जी। ओके गाइस, देखिए यहाँ से सूरत है ना और र है, तो दोनों में सिमिलैरिटी है थोड़ी थोड़ी दोनों में। चलो अच्छा ये मान लेते हैं कि हम कि सूरत में भी र आ रहा है और यहाँ पे भी रास बिहारी जी आ रहे हैं, र से शुरू हो रहा है इनका नाम। ओके, तो इस तरीके से आप इसे अच्छे से मतलब कि दिमाग में एक दो बार रिकॉल करेंगे आप इसे तो ऑब्वियसली आप यहाँ तक पाएंगे। ओके गाइस, स्वागत समिति के सभापति त्रिभुवन दास मालवीय थे। अब एक स्वागत समिति बनाई गई थी, उसके सभापति त्रिभुवन दास मालवीय थे। इस अधिवेशन में अध्यक्ष पद को लेकर पुनः विवाद प्रारंभ हुआ। राष्ट्रवादी लाला लाजपत राय को अध्यक्ष बनाना चाहते थे, जबकि उदारवादी रास बिहारी बोस जी को अध्यक्ष बनाना चाहते थे। अब देखिए यहाँ पे रास बिहारी बोस जी अध्यक्ष बन गए हैं, तो जो उग्रवाद उग्रवादी दल के लोग थे उन्होंने अपना इसके यहाँ पे फिर विभाजन ही हो गया पूरे तरीके से। विभाजन की समस्याएं तो बहुत पहले से चल रही थी, लेकिन अब यहाँ पे आके पूरी तरह से विभाजन हो गया है। ओके गाइस, कि उदारवादी स्वदेशी बहिष्कार, राष्ट्रीय शिक्षा और स्वशासन संबंधी प्रस्तावों को निष्प्रभावी बनाना चाहते थे। ओके, पूरा अधिवेशन उत्तेजना और क्रोध के वातावरण में चला, जिसके फलस्वरूप कांग्रेस का पहला विभाजन हुआ। यद्यपि लाला लाजपत राय, मोतीलाल नेहरू, बी सी चैटर्जी तथा लाल हरिकृष्ण लाल ने दोनों के मध्य समझौते कराने की कोशिश की, लेकिन वह असफल रहे। ओके गाइस, अब देखिए सूरत विभाजन के पश्चात राष्ट्रीय कांग्रेस का जो अधिवेशन हुए हैं 1908 से लेकर 15, उनमें देखिए क्या बातें हुई हैं। ओके गाइस, सूरत के अधिवेशन में ही उदारवादियों ने एक पृथक बैठक की जिसमें उन्होंने कांग्रेस के लिए एक नवीन संविधान तैयार करने के लिए एक सम्मेलन आयोजित करने का निर्णय लिया। ओके गाइस, अब देखिए जो उदारवादी लोग थे वो सूरत ही अधिवेशन में उन्होंने डिसाइड कर दिया था कि वो एक कांग्रेस के लिए एक संविधान बनाएंगे और उन्होंने इसका निर्णय ले लिया था। ओके गाइस, तो देखिए स्टूडेंट्स, अप्रैल 1908 में इलाहाबाद में इस सम्मेलन का आयोजन हुआ जिसमें कांग्रेस का एक नया संविधान और एक नई नियमावली तैयार की गई कि कैसे बैठक में आयोजित किया जाएगा। ओके, 1908 ईस्वी में मद-, ईस्वी के मद्रास अधिवेशन में इस प्रस्ताव को मंजूरी दे दी गई जिसमें कांग्रेस के एक नए कांग्रेस के लिए संविधान का निर्माण करना चाहते थे। ओके, इस संविधान में कांग्रेस ने उग्रवादियों के लिए कांग्रेस के दरवाजे बंद कर दिए। अब देखिए उन्होंने अपने दरवाजे बंद ही कर लिए कि हमें उग्रवादियों से कोई लेना देना नहीं है, अब हम उदारवादी दल वाले अपने तरीके से अपनी आज़ादी के लिए लड़ेंगे। ओके, इस अधिवेशन में कांग्रेस ने मिंटो मार्ले सुधार जो कि आने वाला था का स्वागत कर लिया। अब देखिए उन्होंने मिंटो मार्ले सुधार का आंदोलन का स्वागत कर लिया। गाइज अगर आपको जानना है कि मिंटो मार्ले सुधार में क्या-क्या बातें थी जो कही गई थी तो आप मेरी पिछली वीडियो जाके देख सकते हैं जिसमें मैंने Tricks के साथ बताया ऑब्वियसली कि जो भी अधिवेशन या फिर जो भी संशोधन किए गए थे ब्रिटिश सरकार द्वारा, ये मिंटो मार्ले सुधार या फिर चेम्सफोर्ड, इन सब बारे में, इनके सब बारे में डिटेल में बता रखा है वहाँ पे गाइस। ओके, तो आप वहाँ जाके भी देख सकते हैं। ठीक है स्टूडेंट, आप आगे देखिए कि इस समय ब्रिटेन में उदारवादियों की सरकार थी। जॉन मार्ले ने, जॉन मार्ले जिसे महान उदारवादी समझा जाता था, वह इस समय भारत के सचिव थे। अब देखिए इस समय कौन था, भारत के सचिव जॉन मार्ले थे। यानी उदा, यानी कि आप पेपर में पूछा जा सकता है आपके क्वेश्चन कि 1909 में भारत के सचिव कौन थे, तो कौन थे, जॉन मार्ले। उदारवादियों द्वारा सरकार के विभिन्न प्रकार के सुधारों द्वारा की अपेक्षा कांग्रेस की जा रही थी। उदारवादियों, उग्रवादियों सॉरी की रणनीति को इस सुधार के विरुद्ध बाधा के रूप में देखा जा रहा था। इसके पश्चात अगले 8 वर्षों तक कांग्रेस एक राष्ट्रीय संस्था होने के स्थान पर एक दलीय संगठन मात्र रह गई थी। इस अधिवेशनों में सामान्य मांगों की पुनरावृत्ति की जा रही थी। ओके गाइस, तो देखिए अब देखिए कि 1916 में मुस्लिम लीग आ गई है अब 1916 में। ओके गाइस, उसके बाद मैं आपको बताती हूँ कि दिल्ली दरबार जो हुआ था उसके बारे में। अब देखिए, बंगाल के विभाजन के तत्, की घोषणा के तत्काल बाद ही एक नवंबर, सॉरी गाइस यहाँ पे मिस्टेक हो गई है, तो ये देखिए यहाँ पे आएगा, एक सेकेंड, यहाँ पे आएगा एक अक्टूबर 1906। ओके, यहाँ पे क्या आएगा, एक अक्टूबर 1906 को आगा खां के नेतृत्व में मुसलमानों में का एक शिष्टमंडल शिमला में लॉर्ड मिंटो से मिला। ओके, एक शिष्टमंडल तैयार किया मुसलमानों ने और वो शिमला में जाके लॉर्ड, लॉर्ड मिंटो से मिला है उस टाइम। अब देखिए लॉर्ड मिंटो क्या थे, अध्यक्ष थे और मार्ले सचिव थे, तभी मिंटो मार्ले सुधार बोला जाता है उसे। ओके, जो 1909 में बना था। अभी देखिए शिष्टमंडल द्वारा प्रस्तुत प्रतिवेदन से में मुसलमानों के राजनीतिक महत्व, सैनिक सेवा, राजनीतिक गौरव को ध्यान में रखते हुए मुसलमानों के लिए एक विशिष्ट स्थिति की मांग की गई। मुसलमानों ने अपने लिए एक विशिष्ट स्थिति की मांग करी ताकि उन्हें भी अधिकार मिले। तो देखिए लॉर्ड मिंटो ने प्रतिनिधि मंडल को आश्वासन दिया कि एक संप्रदाय के रूप में मुस्लिमों के राजनीतिक अधिकारों और हितों की रक्षा की जाएगी। शिमला शिष्टमंडल के पश्चात पूर्वी बंगाल के मुसलमानों ने बंगाल विभाजन के समर्थन में सभा आयोजन किया। अभी देखिए इंडिया में जो उग्रवादी या उदारवादी थे वो इसमें समर्थन कर रहे थे कि बंगाल विभाजन नहीं होना चाहिए, और उसके विरुद्ध वहाँ जाके मुसलमानों ने क्या किया है कि हमें अलग समर्थन चाहिए, यानी मतलब कि उन्होंने जो भी बंगाल का विभाजन हुआ उसको समर्थन दिया, क्योंकि अंग्रेज़ों ने फूट डालो की शासन करो की नीति अपना रखी है इस टाइम। वो एक दूसरे से धार्मिक आधार पर एक दूसरे से उनको मिलने नहीं देते थे, या फिर कहें कि उनमें फूट डाल के रखी हुई थी उन्होंने। ओके गाइस, अब देखिए नेक्स्ट पॉइंट देखिए कहाँ थे हम। शिमला शिष्टमंडल के पश्चात पूर्वी मुसलमान ने बंगाल विभाजन के समर्थन में सभा आयोजन की। तीस दिसंबर 1908 में एक बैठक का आयोजन किया गया जिसमें अखिल भारतीय मुस्लिम लीग की स्थापना का निर्णय लिया गया। यानी कि निर्णय कब ले लिया गया था, तीस दिसंबर 1908 में। ये पेपर में इतना ज़्यादा पूछा नहीं जा सकता, रेयर रेयर क्वेश्चन है ये, बहुत ही कम आता है। ओके, जिसमें अखिल भारतीय मुस्लिम लीग की स्थापना का निर्णय लिया गया। इसके अध्यक्ष बरार बकार उल मुल्क थे। 1908 होगा यहाँ पे, सॉरी गाइस 80 नहीं होगा, ये 8 होगा। ओके, ये टाइपिंग मिस्टेक हो गई है। यहाँ पे क्या आएगा, 1908। 1908 में आगा खां को अध्यक्ष बनाया गया था। लीग ने संविधान का मसौदा तैयार करने के लिए एक कमेटी बनाई जिसके संयुक्त सचिव बनाया गया मोहसिन उल मुल्क तथा बकार उल मुल्क को बना दिया गया संयुक्त सचिव। ओके, ये मसौदा उनतीस दिसंबर उन्नीस सौ साठ को कराची में बैठक में स्वीकार कर लिया गया। अब देखिए उन्होंने भी अपनी बना ली एक ओके गाइस, तो उन्होंने अपनी वहाँ पे वो बना ली। 1907 में उनका मसौदा तैयार हो गया। अब उन्होंने अपना बना लिया कि हम अपनी मुस्लिम लीग बनाने को जा रहे हैं। तो वो कब बनाते हैं अपनी मुस्लिम लीग? 1906 में। ओके गाइस, कब बनाते हैं? 1906 में मुस्लिम लीग बनके तैयार हो जाती है। ओके गाइस, एक सेकेंड रुकिए, यहाँ पे छः ही बताया था मैंने आपको, यहाँ पे छः आएगा, टाइपिंग मिस्टेक हो गई है guys, I am really sorry. Okay guys, तो जीरो छः में मुस्लिम लीग की स्थापना हुई थी। 1906 में मुस्लिम लीग की स्थापना हुई थी। अब अब देखिए कि जो अब आ गया है दिल्ली दरबार, जो कि 1911 में आयोजित किया गया था। अब देखिए इसमें से बहुत सारे क्वेश्चन आपके पेपर में पूछे जा सकते हैं कि दिल्ली दरबार कब आयोजित किया गया था? 1911 में किया गया था। अब दिल्ली दरबार में किनका स्वागत किया गया था? दिल्ली दरबार किनके आगमन के लिए लगाया था? तो किनके आगमन के लिए लगाया गया था? जॉर्ज पंचम और क्वीन मैरी के आगमन के लिए। ओके गाइस, ये देखिए हम यहाँ देखेंगे, दिसंबर 1911 के प्रारंभ में ब्रिटिश सम्राट जॉर्ज पंचम और क्वीन मैरी का आगमन हुआ। 12 दिसंबर 1911 को दिल्ली में एक भव्य राज्याभिषेक द्वारा आयोजन किया गया। दिल्ली दरबार दरबार गवर्नर जनरल लॉर्ड हार्डिंग द्वारा सम्राट की ओर से कई घोषणाएं करी गई। देखिए लॉर्ड हार्डिंग, इस टाइम गवर्नर जनरल कौन था इंडिया में? लॉर्ड हार्डिंग थे। आपसे पेपर में क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि 1911 में जब दिल्ली दरबार लगाया गया था तब गवर्नर जनरल कौन थे इंडिया के? लॉर्ड हार्डिंग। ओके गाइस, तो ये देखिए ब्रिटिश भारत की राजधानी को कलकत्ता से दिल्ली स्थानांतरित किया जाएगा। आधिकारिक रूप से कहा गया कि भौगोलिक, ऐतिहासिक और राजनीतिक कारणों से दिल्ली को राजनीतिक राजधानी के रूप में बनाया जा रहा है। अब देखिए गाइस, दिल्ली कब हमारी राजधानी के रूप में आई थी? 1911 में। ओके, जब जॉर्ज पंचम और क्वीन मैरी का स्वागत किया गया था दिल्ली दरबार में, तभी ये डिसाइड किया गया था कि दिल्ली को ऐतिहासिक राजधानी बना दिया जाएगा। ओके गाइस, तो अब नेक्स्ट पॉइंट देखेंगे हम, असम में सिलहट को शामिल कर नया प्रांत बनाया गया। अब देखिए जो 1911 में आया है उसमें क्या क्या किया है उन्होंने, तो देखिए असम का, असम में सिलहट को शामिल कर एक नया प्रांत बना दिया गया। उड़ीसा एवं बिहार बंगाल से अलग हो गए। देखिए असम में तो सिलहट को शामिल कर एक नया प्रांत बना दिया उन्होंने, लेकिन उड़ीसा एवं बिहार बंगाल से अलग कर दिए गए। ओके, अब देखिए गाइस, बंगाल विभाजन को रद्द कर दिया गया। आपसे पेपर में क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि बंगाल विभाजन कब रद्द हुआ था? कब रद्द हुआ था? 1911 में। बंगाल नए प्रांत के रूप में गठित किया गया। बंगाल नए प्रांत के रूप में गठित किया गया। ओके गाइस, अब देखिए हार्डिंग बम कांड क्या था, उसके बारे में मैं आपको जानकारी देती हूँ कि हार्डिंग बम कांड क्या क्या था। ओके गाइस, तो ये देखिए कलकत्ता से दिल्ली राजधानी हस्तांतरण के अवसर पर लॉर्ड हार्डिंग पर बम फेंकने की योजना बनाई गई। वायसराय हार्डिंग अपने परिवार तथा शाही राजवंश के दिल्ली में प्रवेश कर रहे थे। उसी समय उन पर ऊपर एक बम फेंक दिया गया जिसे रास बिहारी बोस जी ने फेंका था। अब आपसे क्वेश्चन पेपर में पूछा जा सकता है हार्डिंग बम कांड 1912 में हुआ था, इसके किन के द्वारा बम फेंका गया था? रास बिहारी घोष जी के, बोस जी के द्वारा, सॉरी बोस। ओके, हार्डिंग को गंभीर चोट आई है, उसका महावत मारा गया। इसके बाद दिल्ली षड्यंत्र केस के तहत मास्टर अमीर चंद, अवध बिहारी लाल तथा भाई बा मुकुंद के ऊपर मुकदमा चला और उन्हें फांसी दे दी गई। अब देखिए बम हार्डिंग बम कांड था जो, इसके चलते सबको फांसी दे दी गई। ओके, क्योंकि लॉर्ड हार्डिंग ने लगाया था ना दिल्ली दरबार, तो उससे आप याद रख सकते हैं कि बम कांड कब हो गया था, उसके एक साल बाद 1912 में हो गया था। बिकॉज ऑफ इन्होंने कलकत्ता से दिल्ली स्थानांतरित कर दी थी राजधानी, और तो उसके चलते जब ये दिल्ली में प्रवेश कर रहे थे लॉर्ड हार्डिंग, तो उनके ऊपर बम फेंक दिया गया था। ओके, लखनऊ समझौता देखेंगे अब हम कि लखनऊ समझौता कब हुआ था। ओके गाइस, ये देखिए लखनऊ समझौता। देश में बढ़ रही राष्ट्रीयवादी भावना और राष्ट्र एकता की आकांक्षा के कारण 1916 ईस्वी में कांग्रेस ने लखनऊ अधिवेशन में एक ऐतिहासिक महत्व की घटना हुई। कांग्रेस के दोनों पक्ष उदारवादी और उग्रवादी फिर एक हो गए। अब देखिए 1916 में लखनऊ समझौते में दोनों पक्ष फिर से एक हो गए थे। ओके गाइस, कांग्रेस से मुस्लिम लीग के समझौता हो गया, कांग्रेस से भी मुस्लिम लीग दोनों में समझौता हो गया। लखनऊ अधिवेशन में कांग्रेस ने अपने परिवेश के कई कारण थे। ओके, देखिए पुराने विवाद अब प्रासंगिक और अर्थहीन हो चुके थे। ये महसूस किया गया था कि विभाजन से राष्ट्रीय आंदोलन की राजनीतिक प्रक्रिया अवरुद्ध हो रही है। अब जो विभाजन हो गए हैं इनसे किसी को फ़ायदा तो नहीं हो रहा था, बिकॉज ऑफ दोनों पक्ष अपनी अपनी बातें कह रहे थे। अब दोनों मिलकर लड़ते हैं, जहाँ समझा जाता है ना कि एक अकेला व्यक्ति कुछ नहीं कर सकता, उसका मिलकर बहुत सारे व्यक्ति बहुत कुछ कर सकते हैं, तो वही उनको लगने लगा था। ओके गाइस, एनी बेसेंट तथा तिलक के द्वारा इस दिशा में महत्वपूर्ण प्रयास किए गए कि दोनों पार्टीज एक हो जाए। गोपाल कृष्ण गोखले तथा फिरोज शाह मेहता का देहांत हो जाने के कारण व्यापक विरोध की संभावनाएं कम हो गई थी तथा तिलक ने भी घोषित कर किया कि वह भारत में प्रशासनिक सुधारों के पक्षधर हैं, ना कि पूरे ब्रिटिश सम्राट को हटाए जाने के पक्षधर हैं। तिलक ने कह दिया कि वो तो चाहते हैं कि भारत में अच्छे से सब चले, ना कि ब्रिटिश अब नहीं जाते तो अब क्या कर सकते हैं। ओके, दिसंबर 1915 में कांग्रेस और मुस्लिम लीग में एक अधिवेशन एक साथ मुंबई में हुआ। ओके, ओके, इतिहास में पहली बार ऑल इंडिया मुस्लिम के प्रतिनिधि एक साथ कांग्रेस के अधिवेशन में शामिल हुए थे। 1916 में कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था। इस सम्मेलन में मुस्लिम लीग के अध्यक्ष जिन्ना थे, जो इस समय कांग्रेस के प्रमुख नेता भी थे, यानी कि ये कांग्रेस के प्रमुख नेता भी थे मुस्लिम लीग होने के साथ, मुस्लिम लीग के समर्थक होने के साथ साथ। दूसरी ओर कांग्रेस के अध्यक्ष अंबिका चरण मजूमदार थे, जो मॉडर्न नेता सुरेंद्र नाथ बनर्जी के मित्र थे। अब आपसे पेपर में पूछा जा सकता है कि क्वेश्चन की इस समय अध्यक्ष कौन थे? अंबिका चरण मजूमदार जी थे 1916 में अध्यक्ष। ओके, लखनऊ में कांग्रेसी और मुस्लिम लीग के मध्य समझौता हुआ, जिसमें भारत के भावी शासन और राज्य के बारे में दोनों संगठनों की कमेटियों ने मिलकर योजना तैयार की। ये कांग्रेस लीग की योजना के नाम से जानी जाती है। इसके अंतर्गत ये मांग की गई कि सरकार भारतीयों को स्वराज्य देने की तरफ सुनिश्चित कदम उठाए। साम्राज्य के पुनर्गठन में भारत को पराधीनता स्थिति से निकालकर वह वही स्थान दे जो एक सब शासित अधिराज्य डोमिनेट स्टेट को प्राप्त होता है। जो एक राज्य को प्राप्त होता है वही अधिकार इंडिया को भी मिल, इंडिया वालों को भी मिलने चाहिए। ओके, अधिराज्य जो बने उन्हें को भी मिलने चाहिए। अब देखिए कांग्रेस एवं लीग के समझौते जो हुए हैं उनके प्रमुख बिंदु क्या थे। अब देखिए कांग्रेस और मुस्लिम लीग एक साथ आई हैं तो उनके समझौते के कारण क्या थे। मुस्लिम लीग के प्रमुख द्वारा उत्तरदायी शासन की मांग को लेकर कर लिया, लीग ने स्वीकार कर लिया। कांग्रेस ने मुस्लिम लीग की मुसलमानों के लिए पृथक निर्वाचन व्यवस्था की मांग की स्वीकार कर ली। कांग्रेस ने जब मुसलमानों ने पृथक निर्वाचन मांगा तो कांग्रेस ने उसको स्वीकार कर लिया, इसलिए इनका गठन हो गया। अब देखिए सेकंड पॉइंट था, केंद्रीय व्यवस्थापिका सभा में कुल निर्वाचन भारतीयों का एक बटा नौ भाग मुसलमानों के लिए आरक्षित कर दिया। अब मुसलमानों ने एक बटा नौ भाग अपने लिए मांगा है तो वो भी उनको दे दिया गया। आपसे पेपर में क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि जब मुसलमानों के लिए पृथक निर्वाचक कांग्रेस ने कब स्वीकार कर लिया गया था, तो 1916 में स्वीकार कर लिया गया था, इसलिए वो दोनों पार्टीज एक हो गई थी। ओके गाइस, अब देखिए किस तरह से उन्होंने किया था। पंजाब में 50%, बंगाल में 40%, मुंबई सहित सिंध में, यहाँ पे सहित है ताकि आपको पता चल जाए, साथ में यानी कि साथ में सिंध है, सिंध में भी और बम्बई में भी कितने परसेंट थे? तैंतीस परसेंट। ओके, उत्तर प्रदेश में तीस परसेंट और बिहार में पच्चीस और मध्य प्रदेश में पंद्रह परसेंट और मद्रास में पंद्रह परसेंट में निर्वाचन सदस्यों की संख्या का एक निश्चित भाग मुसलमानों के लिए आरक्षित कर दिया गया। ओके गाइस, जो ऊपर लिखित है ये निश्चित किया गया कि यदि किसी सभा में कोई प्रस्ताव किसी संप्रदाय के हितों के विरुद्ध हो तथा तीन बटा चार सदस्य उस आधार पर उसका विरोध करें तो उसे वापस नहीं लिया जाएगा।
ओके गाइस, अब उन्होंने बोल दिया है कि अगर तीन बटा चार सदस्य कोई भी हम कार्य करते हैं या फिर कोई भी संप्रदाय के हितों के विरुद्ध होता है कार्य, लेकिन अगर वो तीन बटा चार सदस्य उस पर अपना विरोध, तीन बटा चार सदस्य उस पर उस आधार पर उसका विरोध करें तो उसे वापस नहीं लिया जाएगा। अब उससे ज़्यादा होने चाहिए बंदे, वो तभी वापस लेंगे, उससे कम वालों को वापस नहीं लेंगे। ओके गाइस, तो ये था गाइस हमारा आज का टॉपिक। तो देखिए कांग्रेस लीग और मुस्लिम के प्रमुख बिंदु, लास्ट पॉइंट है ये। ओके गाइस, तो कल हम करेंगे होम रूल आंदोलन क्या था जो 1916 में हुआ है। ओके, और जो भी एनी बेसेंट का होम रूल लीग क्या कहता है उसके बारे में देखेंगे हम, और तिलक होम रूल के बारे में क्या सोचते हैं उसके बारे में देखेंगे हम, और जलियांवाला बाग हत्याकांड के बारे में देखेंगे जो कि 13 अप्रैल 1919 में हुआ था, जो कि एक बहुत ही अंग्रेज़ों की एक बहुत ही बुरी जो उनकी प्रतिभा को दर्शाता है, प्रतिभा भी बहुत बैड वर्ड है उनके लिए तो वैसे। तो चलिए, जो उनके चरित्र को दर्शाता है यानी करैक्टर को दर्शाता है वो वर्ड ठीक है उनके लिए। ओके, अब देखिए रॉयल एक्ट क्या होगा उसके बारे में बात करेंगे हम। 1919 में रॉयल एक्ट आया था, जलियांवाला बाग हत्याकांड आया था 1919 में। ओके गाइस, और त्रिस्तरीय कार्यक्रम की मांग करी गई थी 1919 में। ओके गाइस, कल हम वो वीडियो देखेंगे, फिर उसके बाद हम गांधी जी के ऊपर आ जाएंगे। गांधी जी आ गए हैं हम इंडिया में, फिर 1915 में गांधी जी भी आ गए थे, तो उसके बाद उन्होंने क्या क्या किया है। ओके गाइस, तो गाइस अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो please like share and subscribe करिएगा। Okay guys, thank you very much guys. Please students like and share and subscribe. Okay.